राधे राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। इन दिनों आषाढ़ का महीना चल रहा है जो कि धार्मिक दृष्टि से बहुत अधिक महत्व रखता है। खास तौर पर इस महीने में आने वाली अमावस्या पितरों के निमित्त पूजन तर्पण करने के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी और महत्वपूर्ण मानी गई है। इसे हल हारिणी अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है और इस अमावस्या को कुछ खास उपाय करने से जीवन के सारे संकट जो हैं वो मिट जाते हैं, सारी परेशानियां, सारे दुख दर्द जो हैं वो दूर हो जाते हैं। हिंदू पंचांग की अगर हम बात करें तो इस बार आषाढ़ कृष्ण अमावस्या तथा दर्श अमावस्या जो है ये 5 जुलाई 2024 दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी। इस बार आषाढ़ कृष्ण अमावस्या का जो शुरुआत है, जो प्रारंभ है, वो 5 जुलाई दिन शुक्रवार की सुबह सुबह चार बजकर सत्तावन मिनट से हो जाएगी और अमावस्या का जो समापन है वो 6 जुलाई को होगा, यानी कि दिन शनिवार की सुबह चार बजकर छब्बीस मिनट पर इस तिथि का समापन हो जाएगा। तो 5 जुलाई के जो योग हैं वो भी जान लेते हैं। राहु काल जो है वो सुबह से शुरू हो जाएगा, यानी कि दस बजकर इकतालीस मिनट से लेकर के दोपहर के बारह बजकर छब्बीस मिनट तक का रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दिन के ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर के बारह बजकर चौवन मिनट तक का रहने वाला है। तो चलिए जान लेते हैं कि इस दिन कौन से उपाय करने से जीवन के सारे संकटों से मुक्ति मिल जाती है। तो पहला उपाय जो आप कर सकते हैं वो ये है कि जिस दिन आषाढ़ अमावस्या है उस दिन नदी या फिर गंगा जल में आपको स्नान करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो पितरों के निमित्त तर्पण तथा सूर्य देव को अर्घ जरूर से अर्पित कर लें। अगर आप गंगा नदी में या फिर किसी भी नदी में स्नान ना कर पाने में असमर्थ हैं तो आप गंगा जल की कुछ बूंदें ही अपने नहाने के पानी में डाल करके स्नान कर लें तो भी आपको उतना ही फल मिलेगा। इस, इस अमावस्या के दिन पितरों के निमित्त भगवान शिव और शनि देव का विशेष पूजन करें, उन्हें प्रसन्न करें और अपनी समस्याओं के निवारण के लिए प्रार्थना जरूर से करें। इस दिन पितृगणों की शांति के लिए उपवास रखें और असहाय और जो गरीब लोग हैं जो कि सक्षम नहीं है उनको भोजन दान दक्षिणा जरूर से दे दें। इस दिन सायंकाल यानी कि शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया जलाएं और अपने पितरों का स्मरण करके 7 बार उस वृक्ष की जो है वो परिक्रमा करें, उनसे क्षमा मांगे और अपनी मनोकामना जरूर से कह दें। आखिरी उपाय ये है कि आषाढ़ी अमावस्या के दिन घर पर खीर, पूड़ी, भजिए, गुलगुले ये सारी चीज़ें बना करके इनका जो भोग है वो पितरों के निमित्त ज़रूर से लगाएं। कंडे जिनको कि उपले भी कहा जाता है उनको जला करके गुड़ घी की धूप दें और उनकी आत्मा की मुक्ति के लिए प्रार्थना करें। ये जानकारी यहीं तक ही। उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।